दोस्तों आज इस वीडियो हम दो इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे। एक uppcl tg2 की जो exam date है उसको लेकर हम बात करेंगे, जो कि 10 नवंबर जो exam date है उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट में कंफ्यूजन है, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा। और दोस्तों uprvunl तरफ से जो अपडेट है कि असिस्टेंट इंजीनियर का फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, एंड ठीक है, सभी के यहाँ पर रिजल्ट पब्लिश कर दिया। देख पा रहे हैं आज की डेट पे ये आपका आ गया है अपडेट। और यहाँ पे 16 और 17 अक्टूबर को ही आप सभी लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया गया था। तो आप यहाँ पे आप देख पा रहे हो तो सभी लोग का यहाँ पे जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इंटरव्यू कराया गया था, सभी लोग का यहाँ पे रोल नंबर मेंशन है, ठीक है। ये आपका देख पा रहे हैं ये मैकेनिकल का है और उसके बाद कट ऑफ भी यहाँ पे जारी कर दी गई है। और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल का है, इलेक्ट्रिकल कट ऑफ है, फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन का है, ठीक है, तो कंप्यूटर साइंस का, सभी का यहाँ पे कट ऑफ और फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। प्रशिक्षु जनपद का है, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं सभी लोग का ये है, ठीक है। हम uppcl tg2 की जो exam date है, कंफ्यूजन बना हुआ दोस्तों, ये इसी जो आप देख पा रहे हैं इसी को लेकर के बना हुआ है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 3 7 8 9, ठीक है, ये आपका सब कुछ सेम है जो नोटिस में था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे 17 वाला भी सेम है, जो यहाँ पे 19 तारीख वाला है यही कंफ्यूजन हो गया स्टूडेंट पे। लेकिन मैं आपको क्लियर कर दूं, देखिए सबसे पहले दोस्तों जो भी सीक्वेंस आपको पहले बताया फिर बता दो, ये अगर 19 होना होता तो ये सिक्वेंशियल होता ना, मतलब 17 के बाद 19 आता, पहले थोड़ी 19 आ जाएगा अंदर, ठीक है। वो 10 ही है, वो जो टाइपिंग होती है टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है, यही बात है। बाकी ये आपका एग्जाम फिर से आप लोग सुन लीजिए, 3 7 8 9 10 और 17, इन्हीं डेट में आपका एग्जाम है, ठीक है। 3 7 8 9 17, ठीक है, इसी डेट में आपका एग्ज़ाम है। और जो नोटिस में था वही सेम सब कुछ है, जो आपके एडमिट कार्ड में है सब कुछ सेम है, ठीक है। आप लोग जो है जो यहाँ पे आप इसको देख कर उन्नीस, उन्नीस को यहाँ पे आप इरेज कर दीजिए खुद ही। 19 की जगह जो दोस्तों आपका एडमिट कार्ड में है 10, उसी 10 नवंबर को ही एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और बाकी का जो 3 7 8 9 17 का उनका भी उसी जो एडमिट कार्ड में दिया गया उसी डेट को उसी टाइम पे सब कुछ आपका एग्ज़ाम होगा। अब आप लोग परेशान बिल्कुल मत होइए, अब आप लोग सिर्फ अपना जो है प्रैक्टिस सेट सॉल्व कीजिए, आपके पास टाइम बहुत कम बचा हुआ है। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, मैं शेयर करने नहीं बोलता लेकिन आपको इसको शेयर करना होगा क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था, ठीक है, क्योंकि किसी के फ्यूचर का सवाल है, प्लीज़ आप लोग इसको शेयर कीजिए। बच्चों को बताइए कि आपका जो 19 और 10 में कन्फ्यूजन है उसको दूर कीजिए। आपका जो एडमिट कार्ड मेंशन है डेट, उसी 10 नवंबर को ही एग्ज़ाम होगा, ठीक है, बाकी सभी का सेम डेट पे होगा।